हेलो गाइज मे हुँ विशालो गाइज हमने बनाए दुन्या की सबसे लंबी इलेक्ट्रिक स्कुटी यह एक्सपरिमेंट चैनल बनाये गए तो उसी पर इसका वीडियो आने वाल आ है हमने हमारे इलेक्रिक स्कुटी के लिए पूरा सिस्टम बना दिया है आप देख से को पीची के साइड में हमारे पास एक हब मोटर भी लगी हुई है लेकिन इसको चलाने के लिए में बैटरी की जरौते जो कि हमारे पास नहीं है तो आज इस वीडियो कंदरा में एक 48V की ली लिथिमायन बैटरी उससे तीन गुनी कम रेट के अंदर में आपको बना कर दिखाने वाला हूं और आपको यह सस्ते से कैसे लेने आपके गाहों के और आपके आसपास वह में आपको बताने वाला हूं तो इस वीडियो में लाइस तक बने रहना क्योंकि काफी दा मजे आन के लिए लिथिमायन बैटरी सेल लेने होंगे लिए मार्केट से कर लोगे या फिर ओनलाइन पर्चेस करोगे अच्छी क्वाल्टी वाले तो काफी जादा महें मिलते हैं हमने अपर एक सांधा सा जुगार निकाला जिसे आपको काफी कम रेट के अंदर चालू सेल मिल यह जो काफी कम रेट के अंदर मिल है है ओनलाइन मिलते उस like में उरिघ्णल वाले चालू सेल है मुझे अपको समझ भी ताहि आपको सब से पहले क्या करना होगा मार्केट में जाना हो अगो और ऐसी जगह पर डूडने होगी ग्हां पर लेट अप जाकर डूण कर डून सक लगाता है यहां पर यह इसके अंदर लगा उता और यह जो भी एमस खराब होने के करण कस्टमर ने पूरी नए बैटरी ले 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 लिए पूरानी वाली वाली बैटरी इसके अगर हम चेंज कर दे तो यहां पर हमारी पूरी बैटरी ओके है जो को अगर आपको कम रेट में चाहिए तो मेंनत करनी होगी आपको ढूंदना होगा आपके गाउं में मिलता आपके कोई सहर में मिलता तो आसपास आपको ढूंदना होगा तोड़े दूरी पे जावना होगा और आपको ढूंद के लाना होगा अगर नहीं मिलता है अगर मेनत नहीं कर सकते हो तो आपको पर्चेस करने होंगे नए ले ले लिए आपको मेनत नहीं करनी है अब यहां पर आप देखते हुआ इस यहां पर लिकाव है चोईस वोल्ट तो यह जो एक इलेक्ट्रिक साइकल की बैटरी होगी जो कि खराब हो गए होगी यहां पर हमें क्या करना होगी इसको 48 वोल्ट में हटाने के बाद में हम यहां पर एक 48 वोल्ट का यूज करेंगे यहां लेकर आया हो और जहां पर मैं बैटरी लिए है वहां से यह मिल गया है काफी कम रेट के अंदर अगर आपको नहीं मिलता तो यह तो उनलाइन पर्चेस कर सकते हो काफी एजीली मिल जाएगा सभी को यह रुगी वायो मुझे बहुत सारी कमेंट्स आ रही कि विशार भाई आप वीडियो को इतनी लेट क्यों डाल रहें क्या कारण आपके वीडियो नहीं बन भारे उसका कारण यह कि हम जैसे नए स्टूडियो का अंदर शिप्ट हुए हमारे नए स्टूडियो के अंदर बहु आपको इसके साथ में इसके साहरे अटेजमेंट मिल जाते हैं से साथ में आपको यह मalश maple आपको ऐसके हैं अब इसका फूल स्पीड करते हैं अब इसका प्रेशर और भी बढ़ जाता है इसके इतना जादा प्रेशर है कि आप इससे बलून भी फुला सकते हैं आपको इसको फुला कर दिखाता हूं प्लेट नोजल और ब्रस का यूज़ करके हम ऐसी डश्ट को भी क्लिन कर सकते जो कि जम्मी हुई है लोग नोजल का यूज़ वहां पर कर सकते जहां पर हमारा हाथ नहीं जा सकता सफाय के लिए यह वाले नोजल बच्चों के स्विंग पॉल और एरो फिलो को फुलाने के में काम आने वाले हैं तो आप सब इने इस छोटू का जो है प्रेशर देख लिया कितना जादा है तो अगर आपको पर्चेस करना तो लिंक डिस्क्रिक्शन में दिया गया है तो भाई सब यह जो सेल है काफी मोटी साइच है और इनके अंदर काफी वजन भी है यहां पर तो यह ओरिजिनल सेल है और यहां पर आप देख सकते हो इनका मोडल नंबर है बतीस हजार साथ सो शेजार मिली एम्पेर के सेल है तो अब यहां पर हमें क्या करना होगा इसका करना हो तो पुराना से खराब वाला इसको हम यहां पर फटा देंगे और यहां पर लगाएंगे दूसरा नया वेम WE pm तो यहां पर लगाएंगे दूसरा नाया V. यहां पर ये मार्केट से नहीं पर्छेष किया जहा से मुझे मिल गAY और यहां पर इसका कैसे करना हो आपको समझे तैक अंसरों वायर दिखेगा और यहां पर देख से तो इसके अंदर जो वायर है इनको आपने गिनना होगा सबसे पहले एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और तेरा इसके अंदर ब्लेक वायर को छोड़ने के बाद में 13 यहां पर वायर दिए गए तो हम यहां प रीप लेंगे और यहां पर हमाइन शेल को इस टाप से रखना होगा यहां यहां पर आपको धहां ठाखना होए जो 1 नसी सामिर मेs चिप्कना हां होट ग्लू से ले सरन दो सब्सक्राइब केंशन सेयल को मैंने अपस में चिपका लिया और अपदेख ख़िक यह काफी मजबूतीचे चिपक countries तो अब यहाँ पर आप दिखते हैं मने इसका कि इस टाप से मैंने connection किया है इसके अंदर connection करने के लिए में sport welding machine का use करूँगा और यहाँ पर sport welding machine से इसके अंदर sport करके connection करेंगे finally guys हमारा connection यहाँ पर हो चुका है और आपको समझा देता हूँ connection के से करना है यहाँ पर मैंने battery को सबसे पहले जो है series में connection किया है और उसके बाद में यहाँ पर दो-दो का जो मैंने pair बना दिया है आपको समझा जाता हूँ यहाँ पर देखसे तो हमारा minus point है यहाँ से बैटरी का और यहाँ पर इसका इमपेर जो बढ़ जाए हैं यहाँ पर नीची के साइड में बहुत सारे इसका क्नेक्षिन काफी सिमप यहाँ हैं यहाँ पर गवराने की जरूरत नियहां पूरा समझा दूंगा यहाँ पर आपको फिर्स्ट में एक ब्लेक यह लगा वायर दिखिगा उसके बाद जितने भी यहां पर हमारा 1st A, 2nd A, 3 A, 4 A, 5 A, 6 A, इस टैप से यहां पर इसका connection करना होगा, तो पड़ापर तुमें connection कर लेता हूं, उसके बाद आपको समझाता हूं कि इस टैप से connection करना है, यहां पर देख सुका हम यहां पर जो फर्स वाला जो तेल है, यहां पर इसका negative point के साथ में connection करना होगा, उसके बाद में इसका 1st Ace वाला जो है, यहां पर लेगेगा, उसके बाद 2nd Ace वाला है, यहां पर लेगेगा वाए, तो इसी टैप से यहां पर 13 सेल के connection करना होगा, तो फाली गाईज, हमारा BMS का connection भी हो चुका है, अब यहां पर हमें यह करना होगा, BMS के अंदर से minus point नेना होगा, और यहां पर जो बैटरी का minus point है, यहां पर लगाना होगा, देख सेल कि पहले फर्स्ट में जो wire लगाता है, यहां पर हमें एक black color का wire लगाना होगा, हमें यहां पर मोटा wire यूज करना होगा, तो यहां पर मैं 6 mm का wire यूज कर रहा हूँ, और यहां पर इसको step से लगा देंगे, बैटरी के negative terminal पर लगा दिया है, और यहां पर आप देख से कि यह C माईना जो लिखा होगा, वहां पर हमें एक और wire लगाना होगा, जो कि minus terminal होगा, यह जो हमार आउटपूट और बैटरी को चार्ज करने में दोनों में काम आने वाला है, अब यहां पर plus terminal के लिए मैं एक yellow color का wire ले रहा हूँ, मेरे पास red color का wire नहीं है, तो यहां पर हम इसको इस टाप से लगा देंगे, वाइली काईस हमारी बैटरी बनके तयार हो चुकी यहां पर हमारी दो wire निकल चुके, जिसमें हमें 48V मिल जाएगा, यहां से हमें इसको चार्ज भी करना है, और यहां से हमें discharge भी करना है, तो यहां पर हमारी पूरी बैटरी बनके तयार हो चुकी है, अब इसको पूरा cover कर देंगे, ताकि यहां पर यह कोई source circuit ना हो, और हम आपको motor winding shop पर easily मिल जाएगा, यहां पर हम इसको पूरी चारो तरफ से, इस्टाप से cover कर देंगे, सबसे पर, यहां पर हमारी बैटरी बनके तयार हो चुकी है, और आप देख सकते हो कि इसको मैंने पूरा cover कर दिया, double cover किया, ताकि यह protection में रहे और कोई भी damage ना हो सके, अब यहां पर आपको voltage check करके दिखा देंगे, अब इसको कोई भी चार्ज नहीं किया, जैसे हम मार्केट से सेल लेकिया आएते हैं, खराब वाले, मतलब खराब सेल नहीं थे, वो BMS खराबता, तो मतलब जो मार्केट से लेकिया आएते हैं, वो की वो ही है, अब यहां पर आप देख सकते हो, इसके अंदर में लगा देता हूं, और यहां पर आपको चेक करके दिखाता हूं कि यह कितना यहां पर दिखा रहे हैं, ठीक है, अभी देख इहां पर जीस मैं इसके अंदर वोल्टेज रहा हुगा यहां पर बनके तयार हो सकते हैं, यहां पर इसका मैं छोटी साईज की जो बैटरी इसकी दौरए तो यहां पर मैने चो चोटी साच बनाई हैं अगर आपको इससे मतला 12A थी बैट्री अगर श्यादर हो जिसे ज्शादा को भादा इंपेर की तो यूज कर सकते हो और रहा पर आप बड़ी बैटरी भी बना सकते को बारको 程度 चोटिया कर俺 प utilities के टियार हो चुकिंग और यहाँ पर हम श्यूt करने वाले इज यह जो वीडियो है आपको हमारे एक्सप्राइमेंट प्रेंट मिल जाएगा, अगर आपको दीज हो देखनी है तो अमारे चनल मिलने जिहेंने किजिए जो कि तरह भी vidéo के चाहई है।